नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vikas physical education study पर। मैं आपका साथी विकास लगातार खेल व शिक्षा की जानकारी के लिए बना हुआ हूं आपके साथ। तो बार बार क्वेश्चन करते रहते हैं, सर यूपीएलटी ग्रेड का करवाइए, dsssb का, यूकेएलटी का बनाइए, सर यूकेएलटी पे वीडियो बनाइए। भाई सबका सिलेबस सेम है और ये क्वेश्चन सभी ही एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। सिलेबस सबका सेम ही है फिजिकल का, आपको ये याद रखना है भाई। यूकेएलटी ग्रेड में 30 नंबर की साइकोलॉजी आ जाएगी, 70 का सब्जेक्ट। यूपीएलटी में 125 के खाली physical education, dsssb में 100 का सब्जेक्ट और 100 के अदर, 20 20 के, 20 की हिंदी, 20 की इंग्लिश, 20 की जीके, 20 का मैथ्स, 20 की रीजनिंग, ये आएंगे भाई, हाँ, जीके प्लस करंट। तो आपका सिलेबस सबका सेम ही है और आप ये मत पूछा रो जी इस पर बनाइए। और मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही बनाता हूँ, वही वाहियात क्वेश्चनों की तो मैं भरमार कर दूंगा, आपको इतने क्वेश्चन दे दूंगा वाहियात, लेकिन इजी क्वेश्चन बातें कहाँ हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा ये टेस्ट सीरीज। पेल किस खेल के खिलाड़ी को कहा जाता है? कुश्ती, मुक्केबाजी, टेबल टेनिस, बास्केटबॉल। तो भाई पेल आप अपना आंसर लगा लीजिए, किसके खिलाड़ी को कहा जाता है पेल? पेल व रेसलर कुश्ती के खिलाड़ी को कहा जाता है। 1912 में अंतर्राष्ट्रीय जो फेडरेशन है फीला की स्थापना और 2009 में इसका नाम बदल कर रख दिया गया यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग। इसका मुख्यालय कहाँ है भाई? लुसियाने, स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। प्रथम अर्जुन अवार्डी भाई उदयचंद और प्रथम महिला अर्जुन अवार्डी गीतिका जाखड़। जो ज्यादा क्वेश्चन पूछेगा प्रथम द्रोणाचार्य बीबी भागवत। और इस साल 2020 में मेरे गुरुजी श्री ओम प्रकाश दहिया को ये मिला है कुश्ती का भाई। बारह गुणा बारह कुश्ती के मैट की जो लेंथ है वो है 9, इसका 9 मीटर का जो सर्कल है उसका डायमीटर होता है 9 मीटर। और आगे चलते हैं दोस्तों, कैजर्स, कैजर्स किस खेल के खिलाड़ी को कहा जाता है? कैजर्स, कैजर्स किस खेल के खिलाड़ी को कहा जाता है भाई? Table tennis, tennis, basketball, boxing. आप अपना आंसर लगा लीजिए। कैजर्स, कैजर्स किस खेल के खिलाड़ी को कहा जाता है? बास्केटबॉल के खिलाड़ी को कैजर्स कहा जाता है, आपको ये याद रखना है। बास्केटबॉल का ग्राउंड अट्ठाईस गुणा पंद्रह, आपको ये भी याद रखना है। 108 फाउल होते हैं भाई बास्केटबॉल में, 108, नियम नहीं भाई, फाउल बता रहा हूँ, 108। पहले जो चेस्ट नंबर थे वो थे 4 से 15, अब हैं 0 से 99 तक, 0 से 100 तक भी आ गए हैं, आपको ये याद रखना है भाई। और अंतर्राष्ट्रीय जो बास्केटबॉल एसोसिएशन है उसकी स्थापना कब हुई भाई? 1932 में, और भारतीय बास्केटबॉल एसोसिएशन 1950 में। और भाई सरबजीत सिंह इसके प्रथम अर्जुन अवार्डी थे, आपको ये याद रखना है।
आगे चलते हैं दोस्तों। पैडलर्स, पैडलर्स किस खेल के खिलाड़ी को कहा जाता है? टेटे, कुश्ती, जूडो, मुक्केबाजी। मुक्केबाजी के, के खिलाड़ी को कहा जाता है पुगलिस्ट, पुगलिस्ट। जूडो के को जूडोका, कुश्ती के को पेल रेसलर, ये भाई टेटे के खिलाड़ी को कहा जाता है पैडलर्स, टेटे के, ये राइट आंसर है। इसके प्रथम जो अर्जुन अवार्डी हैं वो है जेसी वोरा। लेट, चॉप, रैली, ये सभी शब्दावलियां टेटे से हैं, आपको ये भी याद रखना है। आगे चलते हैं दोस्तों। बॉक्सिंग को महिलाओं व पुरुषों के लिए ओलंपिक में कब शामिल किया गया? पुरुषों व महिलाओं के लिए, पहले पुरुषों और महिलाओं के लिए कब शामिल किया गया भाई? आप अपना आंसर लगा लिए। 1908, 1912, 1900 और 1912, 1904 और 2004, 1904 और 2012। तो इसका जो राइट आंसर है वो है भाई 1904 और 2012। 1904 में इंट्रोड्यूस करवाया गया था भाई, 1912 से लगातार शामिल, ये भी याद रखना। लेकिन 1904 ही देता है इंक्लूड कब भाई बुक्स में 1904 ही मिलेगा आपको। 1912 से जो स्टॉकहोम में ओलंपिक हुए उनसे ये इंट्रोड्यूस 1904 में ही करा दिया गया था और 2012 में महिला मुक्केबाजी को शामिल किया गया है, आपको ये याद रखना है। बॉक्सिंग के खिलाड़ी को पुगलिस्ट कहा जाता है और बॉक्सिंग के प्रथम अर्जुन अवार्डी बडी डिसूजा थे, आपको ये भी याद रखना है। छः दस गुणा छः दस जो रिंग का एरिया होता है वो जो छः दस गुणा छः दस। और बॉक्सिंग में 3 मिनट के तीन तीन राउंड होते हैं। Below the belt, hook, knockout, knockout तो खैर और भी गेम में भी है। Below the belt, hook, punch, uppercut, ये सभी शब्दावलियां बॉक्सिंग से हैं। आगे चलते हैं दोस्तों। फ्री स्टाइल कुश्ती को महिलाओं व पुरुषों के लिए ओलंपिक में कब शामिल किया गया? फ्री स्टाइल कुश्ती भाई महिलाओं में फ्री स्टाइल ही होती है और पुरुषों में ग्रीको रोमन भी होती है। ग्रीको रोमन कुश्ती को 1904 में, 1904 में शामिल किया गया भाई सेंट लुई ओलंपिक में। और, और जो फ्री स्टाइल कुश्ती को कब किया गया भाई? पहले महिलाओं का दिया गया है और फिर पुरुषों का दिया गया। तो 2004 में महिलाओं का, आपको ये भी प्रश्न थोड़ा सा घुमा के देता है भाई, आप उल्टा सीधा सोचते हो, महिलाओं का नाम पहले 2004 में। और भारत की जो प्रथम महिला थी गीता फोगाट, जिसने ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया। और ओलंपिक मेडलिस्ट कौन है भाई? जो प्रथम महिला मेडलिस्ट हैं वो है साक्षी मलिक, अट्ठावन के जी में जीता 2016 में रियो डी जेनेरो ओलंपिक में। और 1904 में फ्री स्टाइल कुश्ती को शामिल किया गया। Double leg attack, single leg attack, ये भाई ब्रिज, डॉग फॉल, हाफ नेल्सन, डबल नेल्सन, ये शब्दावलियाँ किससे हैं भाई? कुश्ती से हैं। कुश्ती के मैच का समय है तीन तीस तीन, तीन मिनट की कुश्ती, तीस सेकंड है, तीस मिनट की, तीन मिनट की कुश्ती। और जो भाई आपने बताया था हारे हुए जो खिलाड़ी हैं उनके दोबारा राउंड होते हैं, आपने किसी ने क्वेश्चन किया था उसको क्या कहा जाता है? रेपैचेज। आपको ये भी याद रखना है। और पैसिव शब्दावली भी कुश्ती से है, पैसिव शब्दावली कुश्ती से है। आगे चलते हैं दोस्तों, टेनिस। टेनिस को पुरुषों व महिलाओं के लिए ओलंपिक में कब शामिल किया गया? अठारह सौ छियानवे, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ चौबीस, उन्नीस सौ चार, उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ अठारह सौ छियानवे, उन्नीस सौ अट्ठाईस। तो भाई टेनिस को अठारह सौ छियानवे और उन्नीस सौ में पुरुषों व महिलाओं के लिए शामिल किया गया। उन्नीस सौ तेरह में अंतर्राष्ट्रीय टेनिस की फेडरेशन की स्थापना, उन्नीस सौ बीस में भारतीय जो टेनिस फेडरेशन की स्थापना। नरेश कुमार को इसमें अब टेनिस में क्या मिला इस साल भाई? द्रोणाचार्य अवार्ड मिला है। ग्रैंड स्लैम, ये डबल फॉल्ट, ये सभी शब्दावलियाँ टेनिस से है। टेनिस की सबसे प्रतिष्ठित प्रतियोगिता अठारह सौ सतहत्तर में आरंभ हुई विंबलडन, और दूसरी प्रतियोगिता पुरानी अठारह सौ इक्यासी में यूएस ओपन, और वही अठारह सौ इक्यानवे में फ्रेंच ओपन, उन्नीस सौ पाँच में ऑस्ट्रेलियन ओपन। आपको ये भी याद रखना है। आगे चलते हैं दोस्तों, एथलेटिक्स को महिलाओं व पुरुषों के लिए कब शामिल किया गया भाई? अठारह सौ छियानवे, उन्नीस सौ अट्ठाईस, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ अट्ठाईस, अठारह सौ छियानवे, उन्नीस सौ चार, उन्नीस सौ चार, उन्नीस सौ अट्ठाईस। तो एथलेटिक्स भाई पहले ही ओलंपिक से है पुरुषों के लिए, और महिलाओं को उन्नीस सौ अट्ठाईस में एम्स्टर्डम ओलंपिक में शामिल किया गया। नीदरलैंड की राजधानी है एम्स्टर्डम। हॉलैंड और नीदरलैंड एक ही देश है। सौ परसेंट साक्षरता है और जीरो परसेंट आस्तिकता है। आपको ये बता देता हूँ, ये वाहियात के फंडे हैं इतने ज़्यादा। ये आगे चलते हैं भाई, एथलेटिक्स के खिलाड़ी को एथलीट ही कहा जाता है। ट्रैक एंड फील्ड इसका नाम है भाई। स्विमिंग, तैराकी, तैराकी को पुरुषों व महिलाओं के लिए ओलंपिक में कब शामिल किया गया? तो भाई तैराकी को पुरुषों व महिलाओं के लिए अठारह सौ छियानवे, उन्नीस सौ बारह, अठारह सौ छियानवे, उन्नीस सौ सोलह, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ चौबीस, अठारह सौ छियानवे, उन्नीस सौ आठ। तो तैराकी को अठारह सौ छियानवे में पुरुषों के लिए और महिलाओं के लिए उन्नीस सौ बारह में शामिल किया गया। आपको ये भी याद रखना है। इंटरनेशनल तैराकी फेडरेशन है जिसे फिना कहा जाता है, फिना, स्थापना उन्नीस सौ आठ, और भारत की तैराकी फेडरेशन की स्थापना उन्नीस सौ उनचास में। आपको ये भी याद रखना है। और स्विमिंग पूल की जो मानक लंबाई चौड़ाई है, लंबाई पचास मीटर और चौड़ाई पचा-, पच्चीस मीटर, और वही इसमें ढाई मीटर की एक लाइन होती है। स्पीयर हेड का सिद्धांत तैराकी से संबंधित है, आपको ये भी याद रखना है।
माइकल फेल्प्स, माइकल फेल्प्स ने ओलंपिक में कुल कितने पदक जीते हैं? बाईस, चौबीस, छब्बीस, अट्ठाईस। तो भाई माइकल फेल्प्स ने अट्ठाईस पदक जीते हैं टोटल ओलंपिक में। और आपके लिए एक क्वेश्चन है भाई, माइकल फेल्प्स ने गोल्ड कितने जीते हैं? तीन क्वेश्चन पूछूँगा आज इस वीडियो में आपसे, आपको जवाब देना दो क्वेश्चन, दो ही। चलो, माइकल फेल्प्स ने कितने गोल्ड मेडल जीते हैं ओलंपिक में? ये देख लो भाई, जो आदमी ठान लेते हैं ना, वे कितने निष्ठा से काम करते हैं। जोसेफ स्कूलिंग एक बच्चा था और माइकल फेल्प्स के साथ उन्होंने फ़ोटो उतरवाया। आपको थोड़ा सा मोटिवेशन के लिए बता दूं तो भाई उन्हीं उसी बच्चे ने, जोसेफ स्कूलिंग ने आठ साल बाद माइकल फेल्प्स को ही हरा दिया भाई। आगे चलते हैं। Mumbai gold cup, Mumbai gold cup किस खेल से संबंधित है? आपको ये बताना है। हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट, बैडमिंटन। तो मुंबई गोल्ड कप है भाई, किससे है भाई? हॉकी से संबंधित है मुंबई गोल्ड कप। आगे चलते हैं दोस्तों भाई, एजरा कप, एजरा कप किस खेल से संबंधित है? Ezra cup polo, table tennis, hockey, कुश्ती। एजरा कप है भाई पोलो से संबंधित। पोलो का ग्राउंड है तीन सौ गज लंबा, एक सौ साठ गज चौड़ा, आठ गज का गोल होता है भाई। पोलो में चार खिलाड़ी होते हैं। इंटरनेशनल पोलो फेडरेशन आईपीएफ उन्नीस सौ बयासी में और भारतीय पोलो एसोसिएशन यूनियन भाई आप अठारह सौ बानवे में। इसके उल्टा है ये, पहले भारतीय की हुई और पीछे इंटरनेशनल। आगे चलते हैं भाई, अगला क्वेश्चन है राम रामानुजन ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है भाई? रामानुजन ट्रॉफी टेबल टेनिस महिला टेबल टेनिस गर्ल्स और hockey girls, basketball girls, badminton girls. तो ये जो ट्रॉफी है Ramanujan trophy table tennis girls. और गर्ल्स का महिलाओं का जो विश्व कप है उसे क्या कहा जाता है? कार्बलिन कप। पुरुषों का जो विश्व कप है उसे स्वेथलिंग कप। आपको ये भी याद रखना है। आगे चलते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है वेस्ट चेस्टर कप किस खेल से संबंधित है? वेस्ट पोलो, टेबल टेनिस, तैराकी, हॉकी। तो वेस्ट चेस्टर कप किस खेल से संबंधित है भाई? पोलो से संबंधित है। आपको ये भी याद रखना है भाई। भारत में कलकत्ता क्लब है एक पोलो का बहुत पुराना क्लब है, आपको ये भी याद रखना है। आगे चलते हैं दोस्तों, विंचेस्टर कप किस खेल से संबंधित है? तैराकी, मुक्केबाजी, पोलो, निशानेबाजी। विंचेस्टर कप, विंचेस्टर कप किस खेल से संबंधित है भाई? पोलो से। आपको ये याद रखना है। पोलो के बारे में मैंने बता दिया। एक सौ, तीन सौ गज इसके ग्राउंड की लंबाई, साठ गज चौड़ाई, इसका गोल है वो आठ गज का होता है। पोलो में चार खिलाड़ी होते हैं और पहले इसे चौगान कहा जाता था। और चौगान खेलते वक्त किस शासक की मृत्यु हुई थी? जो गुलाम वंश का संस्थापक था कुतुबुद्दीन ऐबक, उसकी मृत्यु चौगान खेलते वक्त हो गई थी। आपको ये याद रखना है। अकबर की मृत्यु है जैसे हुई थी भाई, और जो हुमायूं था उसकी मृत्यु दीन पनाह नामक नगर में पुस्तकालय की सीढ़ियों से ही गिरकर हुई थी। लेन पुई एक इतिहासकार उन्होंने लिखा है, लेन पूल ने, लेन पुई ने, कि हुमायूं जीवन भर लड़खड़ाता रहा और लड़खड़ाता ही मर गया। आगे चलते हैं दोस्तों, जूडो। जूडो को पुरुषों के लिए ओलंपिक में कब शामिल किया गया? उन्नीस सौ चौंसठ, अड़सठ, उन्नीस सौ बानवे, दो हज़ार बारह। तो इसका जो राइट आंसर है उन्नीस सौ चौंसठ में पोलो को शामिल किया गया। पोलो का जनक है डॉक्टर जिगारो कानो। पोलो की पोशाक को जूडोगी, पो, पोलो के खिलाड़ी को जूडोका कहते हैं। पोलो के होल को सियाजो, सियाजो कहा जाता है। इपोन, कोका, वजारी, युको, ये सभी ऊंची, ऊंची गारी, ये सभी शब्दावलियां जूडो से हैं। सोरमेड भी जूडो से है भाई, आपको ये याद रखना। और इपोन जूडो का सबसे बड़ा स्कोर है, यानी कि फॉल हो जाता है, इपोन जूडो का ही स्कोर है, आपको ये भी याद रखना है। गरिमा चौधरी का संबंध जूडो से है। The race of my life किसकी कृति है? Hima Das, Milkha Singh, Usain Bolt, Paavo Nurmi. तो भाई मिल्खा सिंह की कृति है the race of my life. इन्होंने उन्नीस सौ छप्पन के ओलंपिक में प्रथम बार भाग लिया, फाइनल में जगह बनाने से चूक गए। उन्नीस सौ साठ के रोम ओलंपिक में ये चौथे स्थान पर रहे भी उन्नीस सौ साठ में। मिल्खा सिंह, इन्हें फ्लाइंग सिख भी कहा जाता है, फ्लाइंग सिख की उपाधि इन्हें मिली है, फ्लाइंग सिख, आपको ये याद रखना। इनके बेटे जी मिल्खा सिंह, जी मिल्खा सिंह इनके बेटे हैं जो कि गोल्फ के खिलाड़ी हैं। उसैन बोल्ट का संबंध जमैका से है, जमैका, आपको याद रखना। सौ मीटर के रिकॉर्डधारी। पाओ नूरमी को फ्लाइंग फिन कहा जाता है भाई। उन्नीस सौ चौबीस में इन्होंने पाँच हज़ार मीटर में गोल्ड मेडल जीता था। पाओ नूरमी फ्लाइंग फिन कहा जाता है। हेमा दास को ढींग एक्सप्रेस कहा जाता है, आपको ये भी याद रखना है। Dhing express Hima Das, Paavo Nurmi flying fin. और मिल्खा सिंह को फ्लाइंग सिख कहा जाता है और यूसेन बोल्ट सौ मीटर के रिकॉर्डधारी हैं। जमाइका देश से हैं, आपको ये भी याद रखना है। फुटबॉल को महिला, पुरुषों व महिलाओं के लिए ओलंपिक में कब शामिल किया गया? तो फुटबॉल को भाई 1904, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ आठ, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ बारह, उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ छियानवे। तो फुटबॉल को 1900 में पुरुषों के लिए और उन्नीस सौ छियानवे में महिलाओं के लिए शामिल किया गया। 1900 में क्लबों के लिए किया गया था भाई, 1908 में देशों के लिए, आपको ये याद रखना है भाई। 1900 में क्लबों के लिए शामिल किया गया था पुरुषों के लिए, 1908 में देशों के लिए और महिलाओं के लिए उन्नीस सौ छियानवे में शामिल किया गया। फीफा अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल फेडरेशन की स्थापना 1904, इसका मुख्यालय भाई ज्यूरिख में है। और फीफा की जो भारत की पुरानी प्रतिष्ठित प्रतियोगिता डूरंड कप अठारह सौ अट्ठासी में शुरुआत। और फुटबॉल के प्रथम Arjun awardee P K Banerjee. Ruud Gullit का संबंध फुटबॉल से है, ऑफ साइड नियम फुटबॉल से है, आपको याद रखना। Sliding tackle, banana kick, scissor kick, ये सभी फुटबॉल से हैं। क्रिस्टियानो रोनाल्डो, लियोनेल मेसी इसके प्रतिष्ठित खिलाड़ी हैं। पेले और जो अर्जेंटीना के फुटबॉलर थे जिनका निधन होगा, डिएगो माराडोना सदी का सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर चुना गया है इन दोनों को। फुटबॉल को प्राचीन काल में चीन में सूचू कहा जाता था, आपको ये भी याद रखना है। हॉकी को महिलाओं व पुरुषों के लिए कब शामिल किया गया ओलंपिक में? 1908 में, 1980 में, 1920, 1980, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ अस्सी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है 1908 और 1980। मास्को ओलंपिक में और लंदन ओलंपिक में पुरुषों के लिए 1908 में, 1980 में मास्को में ओलंपिक हुआ। मास्को रूस की राजधानी है, मास्कोवा नदी के किनारे है। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी फेडरेशन की स्थापना 1924 में और भारतीय हॉकी फेडरेशन की स्थापना 1925 में। इसे भाई 2009 से अब हॉकी इंडिया के नाम से जाना जाता है। नरेंद्र ध्रुव बत्रा इसके प्रेसिडेंट हैं, आपको ये याद रखना है। भाई 100 गज इसके मैदान की लंबाई, 60 गज चौड़ाई, भाई इक्यानवे पॉइंट चार मीटर और 55 के लगभग चौवन पॉइंट कुछ है, 55 ये इसकी चौड़ाई है। पेनल्टी स्ट्रोक, बुली शब्दावली, कैरिड एब्स्ट्रैक्टन, ये सभी किससे हैं भाई? हॉकी से हैं। अन्ना लोम्सडे और पृथ्वीपाल सिंह हॉकी के प्रथम अर्जुन अवार्डी हैं, आपको ये भी याद रखना है। धनराज पिल्ले का संबंध हॉकी से है।
बैडमिंटन को महिलाओं व पुरुषों के लिए कब शामिल किया गया? बैडमिंटन को महिलाओं व पुरुषों के लिए उन्नीस सौ उन्नीस सौ उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ बानवे, दो हज़ार चार, उन्नीस सौ अठासी, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ बानवे। तो इसका जो राइट आंसर है दोनों के लिए ही उन्नीस सौ बानवे में शामिल किया गया था। उन्नीस सौ छियानवे से मिक्स डबल की प्रतियोगिताएं आरंभ हुई। अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन संघ की स्थापना उन्नीस सौ चौंतीस और भारतीय बैडमिंटन संघ की स्थापना भी उन्नीस सौ चौंतीस। आपको ये याद रखना है। तो दोस्तों हमारी यह क्वेश्चन सीरीज यहीं समाप्त होती है और लगातार हमारे साथ बने रहिए भाई। हर एक जो क्वेश्चन लाते हैं वो इम्पोर्टेंट ही क्वेश्चन लाएंगे जो कहीं ना कहीं किसी एग्जाम में आ रहे हैं। अब लेवल बढ़ा दिया हमने भी, आसान क्वेश्चन तो बहुत ज़्यादा बना दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन भाई जो आपके लिए फ़ायदा करें। अब डीपली सिलेबस ज़्यादा डीपली देने लग गया और आप मेल भी कर सकते हैं, लगातार लीक से हटकर एग्जाम दे रहा, आप dsssb में ये मेल कर सकते हैं कि भाई हमारे लेवल का ही पेपर दिया जाए। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आपके लेवल का ही पेपर आए। अत्याधिक हाई लेवल का पेपर आता है तो बीपीएड वालों को घाटा हो जाता है और जो एमपीएड वगैरह pgt है उनको फ़ायदा होगा, इसलिए आप मेल कर सकते हैं। हाँ, uk lt grade, UPLT grade, Rajasthan standard paper आएंगे, आपको चिंता करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। आपका पेपर बहुत ही अच्छी तरह से बनाया जाता है। मैंने पिछला एग्जाम देखा था भाई, uk lt grade का बहुत अच्छा पेपर था, कुछ क्वेश्चन मुश्किल भी डाले थे, कुछ मध्यम स्तर के, कुछ आसान भी। बहुत अच्छा पेपर था भाई uk lt का, और यूपीएलटी के भी लगभग पेपर अच्छे आए हैं भाई। थोड़ा सा kvs और dsssb में अब थोड़ा अप कर दिया गया है, जो कि भाई pgt के लिए फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों लगातार हमारे साथ बने रहिए, हमारे चैनल पर बेल आइकन को दबा दीजिए सब्सक्राइब करके, ताकि आपको आगामी वीडियो मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।